हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कंटेंट अवेयर मूव टूल को। तो दोस्तों कंटेंट अवेयर मूव टूल होता क्या है और ये कहाँ पे होता है? तो दोस्तों ये यहाँ से आप यहाँ पे चलोगे तो ये जो स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल आते हैं उसके अंदर ही कंटेंट अवेयर मूव टूल भी होता है। ओके, तो जैसे ही कंटेंट अवेयर मूव टूल होता क्या है, जैसे मान लो अ, एक सेकंड में एक फ़ोटो है मेरे पास, ठीक है, ओके ओके ठीक है। अब मेरे को इसका सिलेक्शन करना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से यस, ये मैंने कंटेंट अवेयर टूल से इसका सिलेक्शन कर लिया, ठीक है, है ना। और ये सिलेक्शन मैं किससे कर सकता हूँ, और दूसरे से भी कर सकता हूँ, यहाँ से कर सकता हूँ, लस्सो टूल से कर सकता हूँ, पॉलीगोनल टूल से कर सकता हूँ, या मैग्नेटिक, मैग्नेटिक टूल से कर सकता हूँ। तो मैं जैसे करता हूँ पॉलीगोनल टूल से करता हूँ, मान लो इसको कंट्रोल डी दबाते हैं, यहाँ से सेलेक्ट कर लिया मैंने और ये पॉलीगोनल टूल को सेलेक्ट कर रखा है। तो यहाँ से ये देखिए मैंने एकदम क्लियरिटी के साथ लेते हैं इसको, थोड़ा सा और ले लेते हैं एकदम परछाई के साथ, ठीक है, ये ले लिया। अब मैं इसको मूव टूल की सहायता से यहाँ से मूव टूल लेकर इसकी सहायता से मैं इसको आगे पीछे करता तो आप देख सकते हो ये क्या कर रहा है कि आपकी जो इमेज है उसी को लेके जा रहा है और बाकी बाद में ब्लैंक रह जाता है। पर यदि इसी को मैं कंटेंट अवेयर मूव टूल की सहायता से मूव करता तो क्या होता, तो इसको मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ और कंटेंट अवेयर मूव टूल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं इसको सेलेक्ट उठा के यदि यहाँ करता तो क्या होता, जैसे मैं यहाँ पे करता और इसको ओके कर देते, यहाँ से डन। इसके बाद ये देखो रिमूविंग हो रही है और यहाँ से ये देखिए और ये यहाँ पे आ गई। तो ये आपकी क्या करता है, ये आपके जब किसी डेटा को आप उठाते हो कंटेंट अवेयर मूव टूल की सहायता से, तो ये क्या करता है, आपका जो पीछे का बैकग्राउंड था उसको उसमें फिल कर देता है, यहाँ के पोर्शन से उसको फिल कर देता है और इस डेटा को उठा के ले आता है। सो, ये था कंटेंट अवेयर मूव टूल। अब इसके अंदर ये चीज़ें समझते हैं, इसके अंदर ये क्या होता है। सबसे पहले जैसे मैं कंट्रोल जेड कर लेते हैं, ठीक है, ओके, एक बार और कर लेता हूँ कंट्रोल जेड। मैंने कंटेंट अवेयर मूव टूल की सहायता से इसको उठा के यहाँ किया, ठीक है, और इसको ओके कर दिया, ओके।
ठीक है, ये ओके हो गया। अब मैं इसका स्ट्रक्चर चेंज करता हूँ, यहाँ से सात से वन कर दिया मैंने, तो अब आप देखेंगे ये एनालाइज कर रहा है। उसके बाद देखना, आपको मैं दिखाता हूँ क्या दिक्कत आई। देखिए ये क्या हो जाता है, मतलब ब्लरनेस आ गई यहाँ पे, यहाँ देख सकते हो नीचे, यहाँ पे ब्लरनेस आ गई। अब मैं इसको पाँच करता हूँ, चार कर देता हूँ, चलो ठीक है, तो चार पे देखते हैं, इसमें क्लियरिटी बढ़ जाएगी। देखो थोड़ी क्लियरिटी बढ़ गई है इसकी। और यदि मैं इसको पूरा कर देता हूँ, सात कर देता हूँ, तो इससे क्या होगा, सात से आपकी क्लियरिटी और बढ़ जाएगी। ठीक है, छः से थोड़ी और बढ़ी और सात से और ज़्यादा स्ट्रक्चर बढ़ जाएगा। ठीक है, तो ये सात से इसकी क्लियरिटी बढ़ जाती है। ठीक है, अब कलर, कलर का मतलब क्या है, ये क्या करता है आपका मिसमैच और मैच करता है कि यहाँ के एनवायरनमेंट से इसको मैच कर देता है। जैसे मान लो मैं एक करता तो क्या होता, ये देखिए यहाँ से बहुत ज़्यादा ब्लर हो गया और मैचिंग भी नहीं कर रहा है। और मैंने इसको ओके, यहाँ से देखिए चार नंबर पे, यहाँ से थोड़ा सा कम मैच है, और तो ये जो कलर होते हैं ये आपके मिसमैच और मैच के लिए होते हैं। ठीक है, अब इसके बाद आता है transform on drop. Transform on drop क्या काम करता है, जैसे मैं दिखाता हूँ, देखिए इस पे अनक्लिक कर देते हैं और इसको अब यहाँ से यहाँ लेके जाते हैं, तो ये क्या करेगा, अब आपसे ये पूछेगा नहीं कि यस करना है या नहीं करना। ये देखो ऑटोमेटेड उठा के ले गया और मैं इसके ऊपर क्लिक करता और यहाँ पे लेके आता इसको, तो ये देखिए ये पूछता है क्या इसको यहाँ पे ले जाना चाहते हो, तो मैं कहता यस। ठीक है, यदि मैं इसको ना कर देता तब तो ये नहीं लेके आता, यदि मैंने किया तो यहाँ करके इसको ले आया। ठीक है, अब ये हो गए हमारे ट्रांसफॉर्म ऑन ड्रॉप। अब ये सैंपल और लेयर ये मैं आपको बाद में बता दूंगा। अब बात करते हैं मोड की, एक्सटेंड और मूव। मूव का आप समझ गए होंगे, मूव यानी इधर से उधर ले जाना, उधर से इधर ले जाना। अब क्या होता है, काफ़ी बार जो हमारा एक्सटेंड टूल है वो किस लिए यूज होता है मैं बताता हूँ। बाकी ये आपको पता ही है, ये आपका सिलेक्शन को सेलेक्ट करने का, ये सिलेक्शन को बढ़ाने का, ये सिलेक्शन को कम करने का, ये चीज़ें मैंने बताई हुई है पहले भी। तो ठीक है, दूसरी फ़ोटो पे चलते हैं। इसको कंट्रोल डी कर देता हूँ, डी सेलेक्ट हो गया। एक फ़ोटो है मेरे पास ये। अब इसमें समझते हैं होता क्या है, उसका मतलब रियल में है क्या।
ठीक, अब देखिए इस एक्सटेंड टूल को कैसे यूज करते हैं, ठीक है। इसी के अंदर तो क्या करते हैं, पहले इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मैंने पॉलीगोनल टूल से इसको सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ से देखिए, यहाँ से ले लेते हैं, चलो दिस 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 दिस, ये लो दिस, ठीक है, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ, पॉलीगोनल के बाद यहाँ से कंटेंट अवेयर टूल को सिलेक्ट कर लिया मैंने, मूव टूल को, और यहाँ से एक्सटेंड कर देते हैं। और अब देखिए, ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूँ, ये लो इतना कर देते हैं, ठीक है। और इसके बाद इसको करते हैं। आई थिंक ये वर्क सही नहीं करेगा, पर मैं दिखाता हूँ आपको एक बार क्या होता है। थोड़ा सा हम वापस से सेलेक्ट करेंगे, एक बार ही हो जाने दो इसकी प्रोसेस को। चीज़ें बड़ी होती हैं, बड़ा ज़्यादा टाइम लेता, फ़ोटो हैवी होगी आपकी तो टाइम तो लेना है। तो ये देखिए, अब ये देखिए पहले पेड़ से थोड़ा पेड़ और बढ़ गया। अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा और बढ़ाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा और कर लेते हैं, शायद इतना, ठीक है। ओके, फिर से वापस से एक्सेप्ट करते हैं इसको और ये फिर से वही प्रोसेस करेगा, क्योंकि मेरी फ़ोटो का जो पिक्सल है ना वो बहुत ज़्यादा है, तो इस चक्कर में ये हो रही है दिक्कत। तो शायद आप एक्सटेंड का मतलब समझ गए होंगे। एक्सटेंड का मतलब क्या होता है कि मुझे इस फोटो को मूव तो करना है पर उसी के साथ उसको एक्सटेंड करते हुए करना है, यानी मैं इस पेड़ के जो ये मोटा तना है उसको एक्सटेंड करना, मेरे को इसको बढ़ाना है, ठीक है। वो कुछ भी चीज़ हो सकती है, वो पेड़ हो सकता है या इंसान हो सकता है। इंसान की जैसे लंबाई बढ़ानी है मुझे, तो मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा उसे वहाँ से लूँगा और उसको एक्सटेंड करूँगा, तो वो थोड़ा बढ़ जाएगी साइज। गाड़ी हो सकती है आपकी या कुछ भी हो सकता है, जो भी व्हाटएवर। तो ये देख सकते हो आप, जैसे थोड़ा सा मैंने कुछ ज़्यादा कर दिया, आपको ये यही चीज़ दिखाना चाहता था मैं कि ये देखिए थोड़ा सा मैंने यहाँ से ज़्यादा कर दिया तो वो देखिए थोड़ा अब पीछे ब्लरनेस दिखने लग गया है, ठीक है। तो हम देख सकते हैं, चलो इसको मैं कंट्रोल डी कर देता हूँ, आप समझ गए हैं कि ये देखिए पहले ये पेड़ को दिखाता हूँ मैं, देखिए पहले ये पेड़ कितना था, यहाँ था, फिर देखिए मैंने इसको इतना किया, फिर ये देखिए, ये देखिए कितना ऊपर हो चुका है। तो आप समझ गए हैं कि एक्सटेंडेड टूल किस काम में आता है। तो ये सारे टूल थे इसके जो, अ, कंटेंट मूव अवेयर टूल के अंदर काम आते हैं। सो, कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी दबा दे।